नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग स्वास्थ्य विभाग पर माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो बयान आया है बहाली प्रक्रिया को लेकर, उनके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। जैसे कि चुनाव से पहले बिहार सरकार ने स्वास्थ्य विभाग बहाली पर बयान दिए हैं, जिसमें कि बिहार सरकार ने गांधी मैदान में जो तिरंगा फहराने के बाद ये सारा कुछ किए हैं। कैसे क्या प्रक्रिया रहने वाली है ANM बहाली प्रक्रिया को लेकर, साथ ही BTSC ANM में कितनी समय लगेंगे बहाली में, इन सारी बातों को हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। और अब आप लोग तैयार हो जाइए। यदि आप लोग इधर उधर भटक रहे हैं तो समय बर्बाद बिल्कुल भी मत करिए, क्योंकि इतनी बहाली 25 जो इलेक्शन होने वाले हैं, क्योंकि जनवरी को तो अब ज़्यादा समय है नहीं, उससे पहले बहाली की प्रक्रिया इतने करवाए जाएंगे, ये बिहार सरकार का निर्देश है। तो क्या है पूरी अपडेट हम लोग जानेंगे, लेकिन आप लोगों का क्लासेज लगातार चल रही है। अभी हम लोगों का थ्योरी क्लास चल रहा है, जैसे कि हम लोगों ने पिछले दो क्लास में प्लेसेंटा और भी बहुत सारा कुछ नर जननांग और पुरुष जननांग और मादा जननांग के बारे में जाने थे। पीछे आज के क्लास में हम लोग मिडवाइफरी में ही जो रिप्रोडक्शन के अंतर्गत जो क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में पूरी डिटेल्स में जाने हैं। तो इन सब के क्लास ज्वाइन करने के लिए आप लोग ज़रूर इस नंबर पर कांटेक्ट करके क्लास ज्वाइन कर लीजिए। सेवन जीरो फाइव जीरो अभी आपका ऑफ़र चल रहा है, टू नाइन नाइन सिक्स रक्षाबंधन तक उन्नीस तक आपका ऑफ़र रहेंगे, उन्नीस अगस्त तक। सत्तर पचास सतासी उनतीस छियानवे इस नंबर पर आप लोग कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास ज्वाइन कर लीजिए। अब आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, इतनी संख्या में नई बहाली आ रहे हैं, तो आप लोग बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। अपने लिए पूरी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि फॉर्म जब अगले महीना से शुरू होंगे तो आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा तैयारी का। एक डेढ़ मंथ में आप कितने कंपटीशन की तैयारी कर पाइएगा, इसलिए अभी से आपकी सारी क्लासेज नोट्स सारा कुछ मिल जाएंगे। इसके लिए आप लोग seven zero five zero eight seven two nine nine six इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास ज्वाइन कर लीजिए। आपको बहुत फ़ायदा होंगे, आप कॉन्फिडेंट के साथ तैयार मतलब तैयारी करिए, आपका एग्ज़ाम निश्चित ही निकलेंगे। तो जैसे कि बिहार में 25 चुनाव से पहले स्वास्थ्य विभाग या और भी जो बहालियाँ है उसमें नीतीश जी ने बयान मतलब कि अपना बयान दिया है कि लगभग 12 लाख बहाली, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें स्वास्थ्य विभाग में बहुत बहाली है और स्वास्थ्य विभाग में बिहार में कोई बहाली ज़्यादा आता है तो वो ANM का ही बहाली सबसे ज़्यादा रहता है, ये आपको पता है। और कल से एक फॉर्म की अप्लाई भी हो रहा है, उसके आज से ही होंगे, स्टार्ट हो गए हैं, उनके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को कहा कि एनडीए सरकार के आ, अगले साल तक, मतलब कि 25 तक 12 लाख सरकारी नौकरियां देने का लक्ष्य जो निर्धारित किया गया है। इसमें गांधी मैदान में जब तिरंगा फहरा रहे थे तो अपने संबोधन में कहा कि बिहार उच्च वृद्धि दर और विकास के साथ आगे बढ़ रहे हैं और साथ ही पहले हमने अपने युवाओं को 10 लाख नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन अब हमारी सरकार 25 के विधानसभा चुनाव से पहले, 25 में जो विधानसभा चुनाव होनी है उससे पहले 12 लाख नौकरियां देने का नया लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसमें कि मतलब कि जो साठ हज़ार स्वास्थ्य विभाग के बहुत दिनों से जो पेंडिंग है बहालियाँ वो भी है। उसके बाद अभी हाल ही में जो पंद्रह हज़ार ANM की जो बहालियाँ होनी है उसको भी लेकर जल्द आप लोग को नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे, क्योंकि इन्हीं सबको मिलाकर स्वास्थ्य विभाग मेजर इनका बहाली रहते हैं, बिहार पुलिस रहते हैं, शिक्षक रहते हैं, यही सब मेजर बहाली होते हैं बिहार सरकार की। तो इसमें मतलब कि उन्होंने कहा कि सत नेशा पार्ट टू योजना के तहत सरकार के 10 लाख नौकरी देने का और 10 लाख लोगों का रोजगार अवसर पैदा करने का लक्ष्य रखा है। इस योजना की शुरुआत 2020 में ही कर दी गई थी, जिसमें कि कह रहा है कि 5 लाख हमने सरकारी नौकरियां दे भी चुके हैं और इसमें BTSC ANM भी शामिल है, जो काउंट कर रहा है तो उसको भी क्लियर करेंगे, तो उसके लिए भी निश्चिंत रहे, क्योंकि उसका भी डेट अब कम किया गया है। जैसे कि पहले जितना डेट था उससे अब कम हुआ है। जैसे कि आप सबको पता है कि पहले एक अक्टूबर को डेट मिला था, लेकिन अब सत्रह सितंबर का ही आपकी सुनवाई होने जा रही है, एक महीना बाद आपकी सुनवाई होंगे। तो आप लोग इनको लेकर BTSC ANM को लेकर भी निश्चिंत रहे, लेकिन अपनी तैयारी में लगे रहे, उनसे बैठे रहिएगा और फिर एक दो महीना का टाइम मिल जाएगा तो आपका नया बहाली निकल जाएगा इतने में। और अभी से थोड़ा थोड़ा पढ़िए, हम बहुत लंबा क्लास नहीं ले रहे हैं अभी, अभी स्टार्टिंग है, हाँ छोटा सा क्लास लेते हैं, अच्छे से समझाते हैं, धीरे धीरे उसको इंक्रीज करेंगे। तो आप लोग ज़रूर क्लास ज्वाइन कर लीजिए और भी आगे की जो इन्फॉर्मेशन आएंगे वो सारी इन्फॉर्मेशन, सारी जानकारियाँ हम आप तक ज़रूर पहुँचाएंगे।